जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी लोग जो बात कर रहे थे, जो हमारे क्वेश्चंस थे alp Technician, जो हमारी क्या कहती है टेक्नीशियन की वैकेंसी आने वाली, उस टेक्नीशियन की वैकेंसी के लिए भी जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन थे। Technician ALP, alp technician, DRDO, DO, ISRO, SAIL, BARC के लिए जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो हमारे ऑल अदर टेक्निकल एग्जाम होते हैं उन टेक्निकल एग्जामों के लिए भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर हमारे टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पेज से ज्वाइन होना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां से जो कर जा कर के जो है हमारे ग्रुप्स को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। अगर CITS entrance exam की CITS entrance, entrance exam की तैयारी करना है तो हमारे चैनल से जुड़े CITS entrance exam की भी जो हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी कराई जाएगी। ट्रेड की बात करता हूं तो जो हमारे ट्रेड हैं fitter, Turner, machinist, इस तीन ट्रेडों की जो है हमारे चैनल के माध्यम से CITS entrance exam की भी जो है तैयारी कराई जाएगी। जैसा कि हम लोग पिछली क्लास में जो डिस्कशन किए थे, जो हमने क्या कहते हैं 80 क्वेश्चंस तक डिस्कशन किए थे, 80 क्वेश्चन तक, उस क्वेश्चन को एक बार रिव्यू करेंगे, उसके बाद जो है क्लास को जो है कंटिन्यू करते हुए आगे की ओर जो है हम लोग चलेंगे। तो हमारा जो 80 नंबर क्वेश्चन है, सामान्यतः शेपर में किस प्रकार किस कटिंग टूल का प्रयोग किया जाता है? जो हमारी शेपर मशीन होती है, शेपर मशीन हम लोग जो है सामान्यतः किस प्रकार के जो है कटिंग टूल का इस्तेमाल किया जाता है? यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी कोलकाता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है सिंगल पॉइंट, नेक्स्ट है डबल पॉइंट, नेक्स्ट है ए व बी दोनों, नेक्स्ट है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो शेपर मशीन होती है, शेपर मशीन हम लोग क्या करते हैं कि सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स का जो है इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 81 नंबर क्वेश्चन है। 81 नंबर, कार्यशालाओं में अधिकांशतः किन शेपर मशीनों का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन है हमारा 81 नंबर क्वेश्चन है, कार्यशालाओं में अधिकांशतः किन शेपर मशीनों का प्रयोग किया जाता है? यह भी क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मालदा में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है क्रैंक टाइप, नेक्स्ट है गियर टाइप, नेक्स्ट है ए व बी दोनों, नेक्स्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, crank type. किसका प्रयोग करते हैं हम लोग जो है अधिकांशतः जो है हम क्रैंक टाइप शेपर मशीन का जो है वर्कशॉप में जो है करते हैं। इसके देखिए पॉइंट पर इसके बात करते हैं, कार्यशालाओं में अधिकांशतः क्रैंक टाइप शेपर मशीनों का प्रयोग किया जाता है। कौन सी? Crank type. Crank type शेपर मशीन का प्रयोग किया जाता है। शेपर मशीनों में बुल गियर की वृत्ताकार गति सर्कुलर मोशन को क्रैंक मैकेनिज्म द्वारा रैम की पश्चाग्र गति रेसिप्रोकेटिंग मोशन में बदला जाता है। रैम की जो गति होती है, रैम की गति को हम लोग क्या करते हैं कि बुल गियर की वृत्ताकार गति सर्कुलर गति को जो है क्रैंक मैकेनिज्म द्वारा, क्रैंक मैकेनिज्म द्वारा जो है शेपर रैम में जो है रेसिप्रोकेटिंग मोशन में गति में जो है बदला जाता है। कार्यखंड वर्कपीस की लंबाई के अनुसार रैम की चाल को सेट किया जाता, किया जा सकता है। अपनी आवश्यकता अनुसार जिस लंबाई तक हमारा जॉब होता है, जॉब को जो है रैम को जो उसी अनुसार ही जो हम लोग क्या करते हैं कि रैम की चाल को जो है सेट किया जाता है। बुल गियर, बुल गियर को शक्ति किसी विद्युत मोटर द्वारा दी जाती है। जो हमारे शेपर मशीन में बुल गियर होता है, बुल गियर को शक्ति किसके द्वारा प्राप्त होती है? विद्युत मोटर द्वारा जो है प्राप्त होती है। कार्यशालाओं में अधिकतर क्रैंक टाइप शेपर मशीन ने ही प्रयोग की जाती है। वर्कशॉप में हम लोग अधिकतर किस टाइप का मशीन का प्रयोग करते हैं? क्रैंक टाइप शेपर मशीन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 82 नंबर क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कटिंग के समय कटिंग टूल को किसकी सहायता से पकड़ते हैं? क्वेश्चन है हमारा 82 नंबर क्वेश्चन है। कटिंग के समय कटिंग टूल को किसकी सहायता से पकड़ते हैं? ऑप्शन है ए रैम, नेक्स्ट ऑप्शन है टूल हेड, नेक्स्ट ऑप्शन है लॉक लीवर, नेक्स्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। टूल हेड किसकी सहायता से? टूल हेड की सहायता से हम लोग क्या करते हैं कि टूल को जो है पकड़ा जाता है। इस देखिए इसमें पॉइंट पर भी इसके बात करते हैं, जिसमें पॉइंट में दिया गया है कटिंग के समय कटिंग टूल को टूल हेड की सहायता से पकड़ते हैं। किसमें हम लोग पकड़ते हैं? कट, जो टूल कटिंग टूल होता है, कटिंग टूल को हम लोग क्या करते हैं कि टूल हेड की सहायता से जो पकड़ा जाता है। यह बोल्टों द्वारा रैम के अगले सिरे पर लगा रहता है। जो कटिंग टूल होता है, ये देखिए यहाँ ड्राइंग में भी आप देख सकते हैं, यह क्या करता है कि जो कटिंग टूल है हमारा, ये हमारा जो है कटिंग टूल है, ये रैम का जो अगला ही वाला हिस्सा है, इस रैम के अगले वाले हिस्से पर ही जो हमारा क्या होता है कि कटिंग टूल जो है बोल्टों की सहायता से जो है क्लैंप किया होता है। इस पर औजार को उपयुक्त स्थिति में मजबूती से पकड़ के पकड़ने, औजार को क्या होता है कि मजबूती जो टूल होता है टूल को मजबूती से पकड़ता है। ऊर्ध्व तथा नत इनक्लीन्ड स्थिति में भरण देने तथा वापसी स्ट्रोक में कार्यखंड से उठे उठ जाने का प्रबंध होता है। वर्कशॉप का कार्यखंड जो हमारा वर्कशॉप वापसी स्ट्रोक में जो रैम का जो हेड होता है, टूल हेड, वह क्या होता है इसमें क्लैपर बॉक्स होता है। क्लैपर बॉक्स जब हमारा क्या कहते हैं कटिंग फॉरवर्ड स्ट्रोक में हमारा कटिंग करता है, रिटर्न स्ट्रोक में क्या होता है कि हमारा जो टूल के साथ जो है क्लैपर बॉक्स जो है उठ जाता है, कार्यखंड से उठ जाने का प्रबंध होता है। कार्यखंड से क्या होता है, जो हमारा वर्क पीस होता है वर्क पीस से उठ जाता है।
ये देखिए, ये हमारा क्या है, इसमें देखिए, इसमें भी देख सकते हैं, ये हमारा क्या है, क्लैपर। इसमें क्या जो टूल हेड होता है, टूल पोस्ट जो हमारा होता है, इसमें हम टूल को क्लैम्प करते हैं। ये इसमें क्या होता है कि क्लैपर बॉक्स होता है। जब हमारा रिटर्न स्ट्रोक में जाता है तो जॉब के साथ जो है क्या करता है कि उठ जाता है। टूल हेड को एक वृत्ताकार प्लेट की सहायता से रैम पर बोल्टों द्वारा कस दिया जाता है। इसमें क्या होती है कि वृत्ताकार प्लेट होती है। ये देखिए, ये हमारी क्या है, ये जो हमारी जो है वृत्ताकार प्लेट है, इस वृत्ताकार प्लेट के माध्यम से ही जो है टूल को जो है कस दिया जाता है, टाइट किया जाता है बोल्टों की सहायता से। इस प्लेट पर एक घूर्णी आधार स्विवेल बेस होता है। इसमें क्या होता है, एक स्विवेल बेस होता है जिस पर टूल स्लाइड करता है। टूल जो है, टूल स्लाइड घुमाई जा सकती है। टूल को हम लोग क्या करते हैं कि साइड स्लाइड को जो है घुमाई जा सकती है तथा किसी भी कोण कोणीय स्थिति में एडजस्ट किया जा सकती है। टूल को जो हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी एंगल पर जो है एडजस्ट भी कर सकते हैं, जिसके लिए इस पर डिग्री में चिन्ह खुदे रहते हैं। इसमें क्या होता है कि हमारे डिग्री में जो है निशान जो है बने रहते हैं। हैंडल को घुमाकर औजार स्लाइड को ऊपर नीचे सरकाया जाता जा सकता है। जो स्लाइड होती है, स्लाइड जो इसमें हमारा टूल स्लाइड क्लैंप रहता है, इसको ऊपर नीचे जो है क्या करते हैं, हैंडल लगा होता है। हैंडल के माध्यम से जो ऊपर नीचे इसको खिसकाया जा सकता है। इस स्लाइड के इस स्लाइड के जो हमारी क्या होती है, स्लाइड होती है जिससे ऊपर नीचे करके टूल को किया जाता है। इस स्लाइड के एप्रन पर हिंज किया एक क्लैपर बॉक्स लगा होता है। इसमें हिंज की सहायता से हिंज की सहायता से क्या होता है कि हमारा जो इसमें क्लैपर बॉक्स लगा होता है, क्या लगा होता है, क्लैपर बॉक्स लगा होता है। इस क्लैपर बॉक्स पर टूल पोस्ट लगा होता है। जो क्लैपर बॉक्स होता है, क्लैपर बॉक्स में ही टूल पोस्ट लगा रहता है, जिससे औजार को पकड़ा जाता है। जिससे हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा टूल होता है, कटिंग टूल होता है, कटिंग टूल को जो है पकड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 83 नंबर क्वेश्चन है। यह आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सेपर के क्लैपर बॉक्स का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन हमारा 83 नंबर क्वेश्चन है। सेपर के क्लैपर बॉक्स का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है कटिंग स्ट्रोक के दौरान टूल को उठाने के लिए, नेक्स्ट है रिटर्न स्ट्रोक के दौरान टूल को उठाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है स्ट्रोक के बीच में टूल को उठाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन है टूल की ओवरहैंगिंग दूर करने के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, return stroke के दौरान टूल को उठाने के लिए क्लैपर बॉक्स का प्रयोग किया जाता है सेपर मशीन में।
देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, इसमें पॉइंट में दिया गया है क्लैपर बॉक्स में एक क्लैपर होता है। क्या होता है, एक हमारा जो है क्लैपर होता है जो हिंज द्वारा क्लैपर बॉक्स से जुड़ा रहता है। एक हिंज की सहायता से, हिंज की सहायता से क्या होता है, क्लैपर बॉक्स जो हमारा जुड़ा रहता है। फॉरवर्ड स्ट्रोक के अंतर्गत औजार कटाई करता है। जो कटिंग टूल होता है, कटिंग टूल जो शेपर मशीन में फॉरवर्ड स्ट्रोक में कटिंग करता है और कटाई बल के कारण क्लैपर बॉक्स पर दबाव रहता है। जब कटिंग ऑपरेशन करता है तो इससे क्या होता है कि हमारे क्लैपर बॉक्स पर भी जो है दबाव पड़ता है, परंतु बैकवर्ड स्ट्रोक के दौरान टूल को उठाने के लिए प्रयोग किया जाता है। जो क्लैपर बॉक्स होता है बैकवर्ड स्ट्रोक में जब टूल रैम हमारा जो बैकवर्ड स्ट्रोक में जाता है तो यह क्लैपर बॉक्स क्या करता है कि टूल को जो है उठा देता है। अतः क्लैपर हिंज पर घूमकर उठ जाता है और औजार की कटिंग एज तथा कार्यखंड की सतह पर को खराब होने से बचाता है, जिससे क्या होता है कि कटिंग टूल्स जो हमारा टूल होता है और वर्क पीस जो वर्क पीस होता है उसको खराब होने से जो है बचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 84 नंबर क्वेश्चन है। यह भी क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से शेपर का कौन सा पार्ट टेबल को सहारा देता है? क्वेश्चन है हमारा 84 नंबर क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से शेपर का कौन सा भाग सेपर कौन सा पार्ट टेबल को सहारा देता है? ऑप्शन है ए बेस, नेक्स्ट है रैम, नेक्स्ट है सैडल, नेक्स्ट है क्लैपर बॉक्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सैडल। क्या सैडल जो है हमारा क्या करता है कि टेबल को जो है सहारा देता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। टेबल एक बॉक्स के आकार का लोहे का बना होता है। जो टेबल होती है, टेबल हमारा एक इस प्रकार के एक बॉक्स के आकार का होता है। यह जो है क्या होता है कि हमारा लोहे का बना होता है जो सैडल में बोल्टों की सहायता से कसा होता है। इसमें एक नीचे हो, इस टेबल के नीचे हमारी क्या होती है कि सैडल होती है। सैडल पर जो है टेबल, टेबल को जो है बोल्टों की सहायता से कसा होता है। इसके ऊपर एवं पास स्थिति पर मानक आकार के टी स्लॉट, टी स्लॉट्स तथा वी ग्रुप्स कटे होते हैं। इसकी जो मानक आकार होते हैं, जो टेबल की मानक आकार होती है, उसी पर हमारी जो टी स्लॉट और जो वी ग्रुप्स जो है कटे होते हैं। इन टी स्लॉट की सहायता से जॉब अथवा वॉइस को टेबल पर क्लैम्प किया जाता है। जो टी, टी स्लॉट होता है, टी स्लॉट की सहायता से ही हम लोग टेबल पर जो है जॉब और वॉइस को जो है क्लैम्प कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 85 नंबर क्वेश्चन है, जब एक पैरेलल सरफेस की शेपिंग की जाती है तथा वर्क पीस को सही तरह से बैठना बैठाना चाहिए, वर्क पीस को बैठाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 85 नंबर क्वेश्चन है, जब एक पैरेलल सरफेस की शेपिंग की जाती है, अगर कोई समतल फ्लैट है, जॉब है, उसकी जो है क्या करनी है कि शेपिंग मशीनिंग ऑपरेशन करना है, तब वर्क पीस, जो वर्क पीस होता है, वर्क पीस को सही तरह से बैठाना चाहिए। जो वर्क पीस होता है, वर्क पीस को सही तरीके से बैठाने के लिए, वर्क पीस को बैठाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? वी ब्लॉक ऑप्शन है वी ब्लॉक, नेक्स्ट ऑप्शन है एंगल प्लेट, नेक्स्ट ऑप्शन है पैरेलल बॉक्स, नेक्स्ट ऑप्शन है राउंड रॉड्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, parallel block. हम लोग इसका प्रयोग करते हैं, पैरेलल ब्लॉक का जो है प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 86 नंबर क्वेश्चन है, यह भी क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। मैकेनिकल शेपर में डैश पर टूल की कटिंग स्पीड अधिकतम होती है। क्वेश्चन है हमारा 86 नंबर क्वेश्चन है, मैकेनिकल शेपर में डैश पर टूल की कटिंग स्पीड अधिकतम होती है। ऑप्शन है कटिंग स्ट्रोक के अंत पर, नेक्स्ट है कटिंग स्ट्रोक के बीच में, नेक्स्ट है ऑप्शन है कटिंग स्ट्रोक के शुरू में, नेक्स्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से उपरोक्त में कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, cutting stroke के बीच में। कटिंग स्ट्रोक के बीच में जो है मैकेनिकल क्वेश्चन हमारा 86 नंबर क्वेश्चन है, मैकेनिकल शेपर में कटिंग स्ट्रोक के बीच में, कटिंग स्ट्रोक के बीच में बीच में पर टूल की कटिंग स्पीड अधिक होती है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, इसमें पॉइंट में क्या दिया गया है। मैकेनिकल शेपर में कटिंग स्ट्रोक के बीच में टूल की कटिंग स्पीड अधिकांश अधिकतम होती है। रैम एक मूविंग पार्ट से, रैम जो हमारा क्या है, रैम एक मूविंग पार्ट से जिसमें स्ट्रोक की लंबाई और उसकी स्पीड एडजस्टेबल की जा सक जाती है। जो रैम होती है, रैम के को हम लोग क्या कर सकते हैं, जो रैम की मूविंग पार्ट्स होते हैं, मूविंग पार्ट्स होते हैं जिसमें स्ट्रोक की लंबाई और उसी, उसी उसकी स्पीड एडजस्टेबल की जाती है। इस स्पीड को हम लोग क्या कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 87 नंबर क्वेश्चन है। यह भी क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी पटना में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन है फीट की दिशा बदलने के लिए पाल को 108 डिग्री, 180 डिग्री पर घुमाया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है टी स्लॉट की शेपिंग के लिए क्लैपर बॉक्स का कार्य प्रयोग में नहीं किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है, सेपर पर पाल मैकेनिज्म एक यूनिट है जो कि रैम की स्पीड को नियमित करता है। नेक्स्ट ऑप्शन है, सेपर में जब टी स्लॉट की कटिंग की जाती है, क्लैपर बॉक क्लैपर बॉक ब्लॉक को उठाने की आवश्यकता नहीं होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is right answer. Shaper में पाल मैकेनिज्म एक यूनिट है जो कि रैम की स्पीड को नियत करता है, नियमित करता है। क्वेश्चन था हमारा 87 नंबर क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसमें पॉइंट में क्या दिया गया, सेपर एक रैचिट व पाल मैकेनिज्म के द्वारा, किसके द्वारा? रैचिट व पाल मैकेनिज्म के द्वारा कार्यखंड को फीड दी जाती है। रैचिट और पाल मैकेनिज्म के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, रैम को जो है कार्यखंड को, वर्कपीस को जो है फीड दी जाती है, जबकि रैम को वुल गियर मैकेनिज्म द्वारा पश्चाग्र गति दी जाती है। रैम को किसके द्वारा गति दी जाती है? बुल गियर के माध्यम से पश्चाग्र गति दी जाती है। पाल मैकेनिज्म का रैम से कोई संबंध नहीं होता है। पाल मैकेनिज्म होता है और रैम का कोई संबंध नहीं होता है, जिससे हमारा सी आंसर जो है गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 88 नंबर क्वेश्चन है। यह भी क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से सेपर का कौन सा मैकेनिज्म कम आवाज करता है? क्वेश्चन है हमारा 88 नंबर क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से सेपर का कौन सा मैकेनिज्म कम आवाज करता है? ऑप्शन है रैक और pinion mechanism, next option crank और स्लॉटेड लिंक मैकेनिज्म, नेक्स्ट है हाइड्रोलिक मैकेनिज्म, नेक्स्ट है केम मैकेनिज्म। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, hydraulic mechanism. Shaper machine का जो हाइड्रोलिक मैकेनिज्म होता है यह कम आवाज करता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। हाइड्रोलिक सेपर में तेल को गियर पंप द्वारा, गियर को जो गियर होते हैं उसके तेल पंप द्वारा ऊंचे दाब पर पंप किया जाता है। क्या किया जाता है? ऊंचे दाब पर पंप किया जाता है। यह तेल सिलेंडर में बाईं ओर से प्रवेश करके पिस्टन पर दाब उत्पन्न करती है। जो सिलेंडर होता है, सिलेंडर से क्या होता है कि बाईं ओर जो है प्रवेश करके पिस्टन पर जो है दाब उत्पन्न करती है। इसमें मैकेनिकल पार्ट्स कम होने के कारण इसके चलने पर आवाज कम, आवाज तथा कंपन कम होती है हाइड्रोलिक मैकेनिज्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 89 नंबर क्वेश्चन है।
89 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह क्वेश्चन जो है आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है स्टैंडर्ड शेपर का टेबल किसी भी कोण पर में स्विवल किया जा सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है उद्योगों में अधिकतर ड्रा कट शेपर मशीनों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है सरफेस की शेपिंग के लिए वर्कपीस की लंबाई और सेट की गई स्ट्रोक की लंबाई बराबर होनी चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन है जिन वर्कपीसों को स्टैंडर्ड शेपर टेबल पर बांधना मुश्किल होता है उन्हें ट्रेवलिंग हैप शेपर का प्रयोग करके पकड़ा मशीन किया जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, D option G है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 90 नंबर क्वेश्चन है। 90 नंबर क्वेश्चन है, यह भी क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा पार्ट शेपर का नहीं है? क्वेश्चन है हमारा निम्नलिखित में से कौन सा पार्ट शेपर का नहीं है? ऑप्शन है A ram, next sorry bull gear, next option है ram, next option tail stock, next option है clapper box. Tail stock, tail stock जो है किसका भाग है? लेथ मशीन का। यह जो है हमारा क्या कहते हैं शेपर मशीन का हिस्सा नहीं। बुल गियर, रैम और क्लैपर बॉक्स ये तीनों हमारे किसके मशीन शेपर मशीन के जो है भाग हैं। इसके देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। शेपर के निम्नलिखित पार्ट्स होते हैं, कॉलम, शेपर मशीन के जो पार्ट्स होते हैं column, cross rail, table, ram, clapper box, bull gear, crank आदि। इसमें टेल स्टॉक नहीं लगा होता है। जो टेल स्टॉक होता है यह लेथ मशीन का हिस्सा है, लेथ मशीन का भाग है जिसके द्वारा जॉब को सहारा जाता है। टेल स्टॉक के द्वारा हम लोग क्या करते हैं कि जॉब को सहारा देते हैं तथा आवश्यकता अनुसार होल बनाया जा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 91 नंबर क्वेश्चन है, जब संकरे स्लॉटों को काटना होता है तो निम्नलिखित में से किस टूल को चुना चुना जाता है? यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। जब संकरे स्लॉटों को काटना होता है तो निम्नलिखित में से किस टूल को चुना जाता है? ऑप्शन है A straight roughing tool, next है ऑफसेट शेपिंग टूल, नेक्स्ट है ग्रूविंग टूल, नेक्स्ट है राउंड नोज टूल। क्वेश्चन है हमारा 91 नंबर क्वेश्चन है, जब संकरे स्लॉटों को काटना होता है तो निम्नलिखित में से किस टूल का को चुना जाता है? ऑप्शन है स्ट्रेट रफिंग टूल, नेक्स्ट है ऑप्शन है offset shaping tool, next option है grooving tool, next option round nose tool. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, ग्रूविंग टूल। ग्रूविंग टूल का जो है इस्तेमाल किया जाता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। जब संकरे स्लॉटों को काटना होता है, किसको? संकरे स्लॉटों को काटना होता है तो ग्रूविंग टूल का प्रयोग किया जाता है। किसका टूल का? ग्रूविंग टूल का। इसके द्वारा पुली, फ्लाईव्हील आदि में कीवे बनाया जाता है। ग्रूविंग टूल के माध्यम से ही हम लोग पुली, पुली या फ्लाई व्हील में जो है कीवे बनाया जाता है। इसके द्वारा मशीन को चलाकर स्लाइड को नीचे की ओर फीड देकर वांछित गहराई में कीवे काटा जाता है। ग्रूविंग टूल के माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, कीवे भी जो है काट सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 92 नंबर क्वेश्चन है। यह आरआरबी रांची में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक हाइड्रोलिक शेपर को चलाया जाता है। क्वेश्चन है हमारा 92 नंबर क्वेश्चन है। एक हाइड्रोलिक शेपर को चलाया जाता है। ऑप्शन है एयर प्रेशर द्वारा, नेक्स्ट ऑप्शन है स्टीम प्रेशर द्वारा, नेक्स्ट ऑप्शन लिक्विड प्रेशर द्वारा, नेक्स्ट ऑप्शन है हैंड प्रेशर द्वारा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, liquid pressure द्वारा। किसको द्वारा? लिक्विड प्रेशर के द्वारा हम लोग क्या करते हैं कि हाइड्रोलिक शेपर मशीन को जो है चलाया जाता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। हाइड्रोलिक शेपर को लिक्विड प्रेशर द्वारा चलाया जाता है। जो हाइड्रोलिक शेपर मशीन होते हैं हम उसको किसके माध्यम से चलाते हैं? लिक्विड शेपर द्वारा। लिक्विड हाइड्रोलिक शेपर को जो है लिक्विड प्रेशर द्वारा चलाया जाता है और ऑयल पंप के साथ जुड़े एक वाल्व मैकेनिज्म के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। कंट्रोल करने की बात करते हैं हाइड्रोलिक शेपर मशीन को, तो यह जो है ऑयल पंप के साथ जुड़े एक वाल्व मैकेनिज्म, वाल्व मैकेनिज्म के द्वारा जो है कंट्रोल किया जाता है, जो कंट्रोल वाल्व में लगे रिसर्सिंग लीवर को ऑपरेट करते हैं। रिसर्सिंग लीवर को क्या करता है कि ऑपरेट जो है करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 93 नंबर क्वेश्चन है। रैचिड और पाल मैकेनिज्म में गियर या क्रैंक स्लाइड की रोटरी मूवमेंट को डैश द्वारा लीनियर मूवमेंट में बदला जाता है। ऑप्शन है A connecting rod, next option है रैक और पिनियन, नेक्स्ट है वर्म और वर्म व्हील, नेक्स्ट है सॉफ्ट और पुली। यह क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी सिंगी सिलीगुड़ी में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है कि इसके माध्यम से कनेक्टिंग रॉड के माध्यम से जो है द्वारा जो है रोटरी मोशन को कनेक्टिंग रॉड के द्वारा लीनियर मूवमेंट में जो है मोशन में जो है बदला जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। इसके पॉइंट में क्या दिया गया, रैचिड और पाल मैकेनिज्म में गियर या क्रैंक स्लाइड की रोटरी मूवमेंट, जो रैचिड और पाल मैकेनिज्म होता है जिससे हम लोग क्या करते हैं गियर या क्रैंक स्लाइड को रोटरी मूवमेंट में कनेक्टिंग रॉड के द्वारा लीनियर मूवमेंट में बदला जाता है। यह मैकेनिज्म वर्क पीस कार्यखंड को भरण गति फीड प्रदान करता है। क्या करता है? फीड जो है प्रदान, प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 94 नंबर क्वेश्चन है।
शेपर पर क्विक रिटर्न मैकेनिज्म लगाने से डैश के लिए आवश्यक समय को कम किया जाता है। ऑप्शन इसका राइट आंसर, सॉरी, यह क्वेश्चन जो हमारे तिरुवनंतपुरम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है A forward stroke, next option है B return stroke, next option है फॉरवर्ड और रिटर्न स्ट्रोक, नेक्स्ट ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। इस क्या करता है कि रिटर्न स्ट्रोक, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Return stroke को कम करने के लिए जो है क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का जो है प्रयोग किया जाता है। इसके देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। शेपर पर क्विक रिटर्न मैकेनिज्म लगने से रिटर्न स्ट्रोक से टूल को तेजी से पीछे लाया जाता है। जो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म होता है, क्विक रिटर्न मैकेनिज्म के माध्यम से ही हम लोग क्या करते हैं, टूल को जो है तेजी से जो है पीछे की ओर जाता है। शेपर में फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही कटाई प्रक्रिया होती है। शेपर में जो है फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही कटिंग ऑपरेशन होता है। रिटर्न स्ट्रोक में तेजी से गति से पीछे जाता है। टूल जो है हमारा क्या होता है, तेजी गति के साथ जो है पीछे जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 95 नंबर क्वेश्चन है। एक शेपर टूल में साइड और फ्रंट क्लियरेंस कोण होता है। क्वेश्चन है 95 नंबर क्वेश्चन है, एक शेपर टूल में साइड और फ्रंट क्लियरेंस कोण होता है। साइड और फ्रंट क्लियरेंस कोण होता है। ऑप्शन है ए लेथ टूल के समान, next option lathe cutting tool की अपेक्षा अधिक, नेक्स्ट ऑप्शन लेथ टूल की अपेक्षा कम, नेक्स्ट ऑप्शन है उपरोक्त में कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, lathe tool की अपेक्षा कम। लेथ टूल की अपेक्षा जो है फ्रंट और क्लियरेंस साइड और फ्रंट क्लियरेंस कोण जो है कम होता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। शेपर में औजार की कटाई के समय फीड समय फीड नहीं दी जाती है। क्या होती है? कटाई के समय शेपर मशीन में फीड नहीं दी जाती है, जिसका कारणवश औजार में फ्रंट क्लियरेंस कोण, जो फ्रंट क्लियरेंस कोण होता है यह 4 डिग्री एवं साइड क्लियरेंस कोण 2 डिग्री से 3 डिग्री रखा जाता है। शेपर टूल में साइड और फ्रंट क्लियरेंस लेथ टूल की अपेक्षा कम हो, होता है, लेथ टूल की अपेक्षा जो है कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 96 नंबर क्वेश्चन है, शेपर में बुल गियर डैश के द्वारा चलाई जाती है। क्वेश्चन है हमारा 96 नंबर क्वेश्चन है, शेपर में बुल गियर डैश के द्वारा चलाई जाती है। ऑप्शन है स्लाइडिंग ब्लॉक, नेक्स्ट ऑप्शन है एक पिनियन, नेक्स्ट ऑप्शन है एक सॉफ्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है एक पुली। एक पिनियन के द्वारा, एक पुनियन के द्वारा जो है बुल गियर को जो है चलाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। सेपर मशीन में बुल गियर को पिनियन द्वारा चलाई जाती है। किसके द्वारा? पिनियन द्वारा जो है चलाया जाता है। गियरिंग के विभिन्न कॉम्बिनेशंस, जो गियर्स होते हैं, गियर के कॉम्बिनेशंस होते हैं, विभिन्न कॉम्बिनेशन के द्वारा बुल गियर को स्पीड, बुल गियर की स्पीड को बदला जा सकता है। बुल गियर एक बड़ी गियर होती है, जो बुल गियर होती है एक बड़ी गियर होती है जिस जिसे कॉलम के बीच पर माउंट किया जाता है। कॉलम के बीच में जो है माउंट किया जाता है। गियर के सेंटर से रैचिट स्लाइड नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 97 नंबर क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन जो हमारा ISRO Technician में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक सेपर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग वापसी स्ट्रोक में औजार को ऊपर उठाने में मदद करता है? क्वेश्चन है हमारा 97 नंबर क्वेश्चन है। एक सेपर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग, कौन सा भाग है जो रिटर्न स्ट्रोक, वापसी स्ट्रोक में औजार को ऊपर उठाने में मदद करता है? ऑप्शन है पल्याण, नेक्स्ट ऑप्शन है क्लैपर, नेक्स्ट ऑप्शन है कुट्टुक, नेक्स्ट ऑप्शन है पुंगो गियर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B clapper box. Clapper box के माध्यम से ही हमारा क्या होता है, टूल जो है रिटर्न स्ट्रोक में वापस उठ जाता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। Clapper box, clapper box shaper machine का वह का क्लैपर बॉक्स वापसी स्ट्रोक में औजार को, टूल को जो है क्या करता है, टूल को ऊपर उठाने में मदद करता है। क्लैपर बॉक्स के ही माध्यम से टूल को जो है ऊपर उठाया जाता है। क्लैपर बॉक्स एक क्लैपर होता है जो हिंज द्वारा क्लैपर बॉक्स से जुड़ा रहता है। हिंज के माध्यम से जो है क्लैपर बॉक्स जुड़ा रहता है। फॉरवर्ड स्ट्रोक के अंतर्गत टूल कटाई करता है। सेपर मशीन में जो है फॉरवर्ड स्ट्रोक में जो है कटिंग ऑपरेशन करता है। कटाई बल के कारण क्लैपर बॉक्स पर दबाव रहता है रहता है, परंतु बैकवर्ड स्ट्रोक में कटाई नहीं होती है। बैकवर्ड स्ट्रोक में जो है सेपर मशीन में हमारी कटिंग ऑपरेशन नहीं होता, अतः क्लैपर बॉक्स हिंज पर के घूमने घूमकर उठ जाता है और औजार की कटिंग एज, जो कटिंग एज हो टूल की जो कटिंग एज होती है तथा कार्यखंड वर्कपीस की सतह को खराब होने से बचाता बनाता है बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 98 नंबर क्वेश्चन है। रूपक या सेपर का विनिर्देशन डैश द्वारा निर्धारित किया जाता है। ऑप्शन है टेबल का आकार, नेक्स्ट ऑप्शन है रैम का स्ट्रोक, नेक्स्ट ऑप्शन है बेड आकार, नेक्स्ट ऑप्शन है उपकरण शीर्ष रैम का स्ट्रोक, रैम के स्ट्रोक से माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, शेपर के साइज को जो है विनिर्दिष्ट किया जाता है। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। शेपर मशीन का विनिर्दिष्ट रैम के स्ट्रोक द्वारा निर्धारित किया जाता है। किसके द्वारा? रैम के स्ट्रोक द्वारा जो है निर्धारित किया जाता है। शेपर मशीन में टूल को प्रत्यागामी गति देकर, टूल को जो है प्रत्यागामी गति देकर सतहों का निर्माण किया जाता है। कार्यखंड वर्कपीस में ये सतह समानांतर, क्षैतिज, ऊर्ध्वाधर या तिरछी हो सकती है। साधारणतः शेपर में सिंगल पॉइंट कटिंग टूल प्रयोग किए जाते हैं। शेपर मशीन में हम लोग किस टूल का प्रयोग करते हैं? सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स का जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, इस पॉइंट पर हम लोग बात करेंगे feed mechanism, cutting speed, feed एवं डेप्थ ऑफ कट। इस मैकेनिज्म के बारे में हम लोग जो है बात करते हैं। तो हमारा जो 99 नंबर क्वेश्चन है, शेपर में घुमाव गति को प्रत्यागामी गति में निम्न में से किसके द्वारा बदला जाता है? क्वेश्चन है हमारा 99 नंबर क्वेश्चन, शेपर में घुमाव गति और सर्कुलर मोशन गति, मोशन को गति प्रत्यागामी गति रोसिप्रोकेटिंग मोशन में गति में निम्नलिखित में किसके द्वारा बदला जाता है? ऑप्शन है राकर और राकर आर्म और bull gear, next option worm और worm wheel, next option shaft और पुल्ली, नेक्स्ट ऑप्शन रैक और पिनियन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, rocker arm और बुल गियर के द्वारा जो है बदला जाता है। इसके देखिए पॉइंट पर बात करते हैं। एक गियर बॉक्स या पुली की सहायता से चालक गियर को गति प्रदान होती है। गियर बॉक्स और जो पुली की सहायता से जो है चालक गियर को जो है गति प्रदान होती है। चालक गियर एक बुल गियर को घुमाता है। चालक गियर जो ड्राइवर गियर होता है यह क्या करता है कि बुल गियर को जो है घुमाता है। बुल गियर पर एक क्रैंक का प्रबंध होता है। जो क्रैंक होती है, बुल गियर जो होता है, बुल गियर पर ही हमारा क्या होता है, क्रैंक का जो है प्रबंध रहता है। क्रैंक पर एक ब्लॉक को किसी भी स्थिति पर समंजित एडजस्ट किया जाता है। एक ब्लॉक होता है क्रैंक पर, उसको हम किसी भी स्थिति में जो एडजस्ट किया जाता है। बुल गियर के घूमने से क्रैंक तथा स्लाइडिंग ब्लॉक की सहायता से रायकर भुजा फलक्रम पर दोलन करती है, जिससे उसके दूसरे सिरे पर रैम प्रत्यागामी गति करता है। रैम क्या करता है कि प्रत्यागामी गति करता है। आज का जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन है, शेपर में बुल गियर निम्न में से किस किस अवयव द्वारा चालित होता है? क्वेश्चन है हमारा एक सौ नंबर क्वेश्चन है, शेपर में बुल गियर निम्न में से किस अवयव द्वारा चालित होता है? ऑप्शन है एक सॉफ्ट, नेक्स्ट है ऑप्शन है स्लाइडिंग ब्लॉक, नेक्स्ट ऑप्शन है एक पिनियन, नेक्स्ट ऑप्शन है एक पुल्ली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक पिनियन। एक पिनियन के माध्यम से जो है शेपर में बुल गियर जो है अवयव द्वारा जो है चालित होता है। इसके देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं।
इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एक गियर बॉक्स या पुल्ली की सहायता से चालक गियर की गति प्राप्त होती है। बुल गियर की, गियर बॉक्स की या पुली की सहायता से ही जो है चालक को जो गति प्राप्त होती है। चालक गियर एक पिनियन होता है। चालक गियर क्या होता है? ड्राइवर गियर हमारा क्या होता है? एक पिनियन होता है। ड्राइवर गियर एक बुल गियर को घुमाता है। क्या करता है? ड्राइवर गियर जो है बुल गियर को जो है घुमाता है। बुल गियर बुल गियर जो पर एक क्रैंक का प्रबंध होता है। किसका प्रबंध होता है? क्रैंक का जो है प्रबंध होता है। क्रैंक पर एक ब्लॉक को किसी भी स्थिति में एडजस्ट किया जा सकता है। एक ब्लॉक होता है क्रैंक पर, उसको हम लोग किसी भी स्थिति में जो है एडजस्ट कर सकते हैं। बुल गियर के घूमने से क्रैंक तथा स्लाइडिंग ब्लॉक की सहायता से राकर भुजा फलक्रम पर दोलन करती है। राकर भुजा जो फलक्रम पर जो है दोलन करती है, जिससे उसके दूसरे सिरे पर रैम को रैम प्रत्यागामी गति करता है। रैम जो हमारा क्या करता है कि उसी मोशन पर जो है मूवमेंट करता है, प्रत्यागामी गति करता है, क्योंकि वर्क पीस को टेबल पर विभिन्न स्थिति स्थानों तथा स्थितियों पर बांधा जाता जा सकता है। टूल को, वर्क पीस को हम लोग क्या कर सकते हैं, टेबल पर विभिन्न स्थितियों में किसी भी स्थिति में जो है बांध सकते हैं। इसलिए कार्यखंड की स्थिति के अनुसार रैम की स्थिति एडजस्ट करने का प्रबंध अनिवार्य है। रैम की स्थिति को जो है प्रबंध एडजस्ट करने का जो है अनिवार्य रहता है। यह प्रबंध लाक लीवर तथा स्पेंडल द्वारा प्राप्त होता है। लाक लीवर, एक लाक लीवर होता है और जो स्पेंडल द्वारा प्राप्त होता है। लाक लीवर को ढीला करके और स्पेंडल को घुमाकर रैम के सापेक्ष राकर भुजा के ऊपरी सिरे पर की स्थिति आवश्यकता अनुसार बदली जाती है। राकर आर्म की जो है स्थिति को आवश्यकता अनुसार बदल सकते हैं और शेपर में बुल गियर का संपूर्ण चक्कर रैम को एक फॉरवर्ड और एक रिटर्न स्ट्रोक देता है। बुल गियर का एक संपूर्ण चक्कर रैम को क्या करता है, एक फॉरवर्ड और एक रिटर्न स्ट्रोक में जो है गति प्रदान करता है। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।